दोस्तों, आज आपके सामने है 2023 की royal Enfield Hunter 350 का सेकंड Top model metro का dapper white colour. Total तीन वेरिएंट और आठ कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। एक शोरूम कीमत जो अभी निकल के आ रही वो है एक लाख छियासठ हज़ार नौ सौ रुपीज़ और इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख पंचानवे हज़ार तीन सौ चालीस rupees. Kumar automobile zero mile Bairiya road Muzaffarpur स्थित शोरूम में। इस बाइक में आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, Mileage और Top Speed कितनी मिलती है, ये सारी जानकारी मैं आपको आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ Tilak और स्वागत है आप सभी का बाइकर्स पॉइंट चैनल पे। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बाइक के की से। तो यहाँ पे आप इसका की देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको मिल जाता है। सेम आपको क्लासिक 350 जैसे की देखने को मिल जाते हैं। आर की आप ब्रांडिंग देख सकते हो। चलिए दोस्तों, अब मैं इसको इसके जगह पे लगा देता हूँ। और कंसोल की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको राउंड शेप के काफ़ी शानदार सेमी डिजिटल टाइप के आपको मीटर कंसोल मिल जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर में आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है और इसके साथ साथ आपको डिजिटली शो हो जाता है odometer, trip meter, gear shift indicator देख सकते हो, ट्रिप ए ट्रिप बी मिल जाती है, फ्यूल गज मिल जाता है, डिजिटल क्लॉक देख सकते हो। इसके साथ साथ आपको इंजन हीटिंग टेम्परेचर मिल जाती है, टर्न इंडिकेटर की वार्निंग, नीचे में यहाँ पे आपको लो फ्यूल अलर्ट मिलता है, low battery alert, gear neutral और इसके साथ साथ नीचे में यहाँ पे आपको एबीएस की वार्निंग मिल जाती है, टर्न इंडिकेटर की वार्निंग देख सकते हो। और दोस्तों कंसोल के सेंटर में यहाँ पे आपको रॉयल इनफील्ड की बैजिंग देखने को मिल जाती है, सर्विस ड्यू रिमाइंडर आपको देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों इस बाइक को स्मार्टफोन से कनेक्ट करने के लिए आपको स्मार्टफोन कनेक्शन सिस्टम मिल जाता है, जो कि आपको अलग से लगवाना पड़ेगा, क्योंकि इस बाइक में आपको ऑप्शन मिलता है कि आप इस बाइक में स्मार्टफोन कनेक्शन सिस्टम लगवा सकते हो, मतलब कि आप ब्लूटूथ लगवा सकते हो। मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ इसका यहाँ पे आपको हैंडल बार मिल जाता है। स्विचेस की बात करें दोस्तों तो चलते हैं इसके लेफ्ट हैंडल पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इन्फो की आपको स्विच मिल जाती है, जिससे आप ट्रिप ए ट्रिप बी को सेट रिसेट कर सकते हो। इंटीग्रेटेड आपको पासिंग की और अपर डिपर की स्विच मिल जाती है। ब्लैक कलर के नीचे आपको टर्न इंडिकेटर का स्विच मिल जाता है, हॉर्न की स्विच मिल जाती है, काफ़ी लाउड हॉर्न आपको देखने को मिल जाता है। बाकी मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ यहाँ पे आपको इसका ग्रैब हैंडल मिल जाता है। और दोस्तों नीचे में यहाँ पे आप देख सकते हो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, मतलब कि इमरजेंसी में आप अपने फ़ोन को यहाँ से आसानी से चार्ज कर सकते हो मार्केट वगैरह या ऑफिस वगैरह जाते समय। बाकी दोस्तों अगर इसके दूसरी ओर चलें तो जैसा कि ये सेकंड Top model है तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेड कलर की आपको इंटीग्रेटेड इंजन किल स्विच और सेल्फ स्टार्ट की स्विच मिल जाती है। नीचे आपको हजार्ड लाइट का स्विच मिल जाता है। चलिए दोस्तों अब चलते हैं इसके आगे की ओर और देखेंगे इस बाइक के मिरर को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो राउंड शेप का काफ़ी शानदार आपको मिरर मिल जाता है। इस पर भी आपको रॉयल इनफील्ड की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। बाकी अगर इसके फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको मिलता है। ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिश के साथ इसका विंडशील्ड का ग्लास मिल जाता है। इस पे भी आपको आर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। इसके हेडलैम्प सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको राउंड शेप के काफ़ी शानदार साठ बटा पचपन वाट एच फोर हेलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको हेडलैम्प सेटअप मिल जाते हैं। और ऊपर में यहाँ पे आपको मेट ब्लैक फिनिश देखने को मिल जाती है।
दोस्तों जैसा कि यह सेकेंड टॉप मॉडल है तो यहाँ पे आपको हेलोजन बल्ब के पायलट लैंप आपको देखने को मिल जाते हैं। नाइट की विजिबिलिटी इस बाइक में काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। चलिए दोस्तों अब मैं आपको इसके लो बीम और हाई बीम के रोशनी को चेकआउट करा देता हूँ। तो यहाँ से आप इस बाइक की रोशनी को देख सकते हो, यहाँ पे आप इसका लो बीम अभी आप देख रहे हो। चलिए मैं इसे हाई बीम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसका हाई बीम लो बीम देख सकते हो, कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर इसे साइड में चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो हेलोजन बल्ब के आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, जिससे आप एलईडी में भी कन्वर्ट करवा सकते हो। नॉन फ्लेक्सिबल टाइप की आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाती है राउंड शेप की विथ हजार्ड स्विच के साथ। फ्रंट वाले सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको इकतालीस एम एम के टेलीस्कोपिक फॉक टाइप के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं। ऊपर में आपको रबर गैटर मिल जाता है, इस पर भी आपको आर की ब्रांडिंग मिल जाती है। दोनों साइड में आप देख सकते हो येलो कलर की आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाती है। नंबर प्लेट लगाने की जगह आप देख सकते हो। फ्रंट वाले मडगार्ड की बात करें तो यहाँ पे आपको फुल फाइबर बॉडी का मिल जाता है ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिश के साथ। और दोस्तों इसके साथ साथ इसके अगर फ्रंट वाले टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे आपको 110 70 17 के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं 17 इंचेस के ब्लैक कलर के लॉय के साथ। और ये लॉय पे आप देख सकते हो रॉयल इनफील्ड की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। रेड कलर का काफ़ी शानदार यहाँ पे आपको स्ट्रिप देखने को मिल जाता है। और 300 mm डायमीटर के यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ। और दोस्तों इसके टॉप वाले मॉडल में आपको बाइबरी के ब्रेक मिलते हैं। बाकी यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो। इसके डायमेंशंस की बात करें तो यहाँ पे आपको लेंथ 2055 mm का मिलता है, कर्व वेट एक सौ इक्यासी केजी की मिल जाती है। व्हील बेस आपको 1370 mm का मिलता है, विड्थ 800 mm की मिलती है, हाइट आपको 1055 mm का मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर इसके सीट कंफर्ट की बात करें तो सिंगल सीट के साथ ये बाइक आती है। कुशन काफ़ी सॉफ्ट मिलता है पिलियन और राइडर दोनों के लिए। 790 mm का आपको सीट हाइट मिलता है। यहाँ भी आपको रॉयल इनफील्ड की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ से आप पिलियन का बैक रेस्ट को देख सकते हो, जो कि एक एसेसरीज का पार्ट है, लगवा सकते हो। यहाँ भी आपको कुछ कुशनिंग देखने को मिल जाती है। ग्रैब हैंडल यहाँ पे आप देख सकते हो मेट ब्लैक कलर का आपको मिल जाता है। और इसके साथ साथ इधर भी पीछे साइड में आपको रॉयल इनफील्ड की बैजिंग देखने को मिलती है। बाकी दोस्तों अगर इसके फ्यूल टैंक की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो डीपर व्हाइट कलर का आपको देखने को मिल जाता है, जिसपे आपको ब्लैक कलर की रॉयल इनफील्ड की स्टिकर वर्क मिल जाती है, जो कि इस बाइक को काफ़ी प्रीमियम बना रही है। राइड का यहाँ पे आपको स्टिकर वर्क मिल जाता है और उधर से आपको दूसरा स्टिकर वर्क मिलता है। फुल मेटल बॉडी मिल जाता है, तेरह लीटर की आपको कैपेसिटी मिलती है। यहाँ पे आप फ्यूल टैंक कैप देख सकते हो, क्रोम के फिनिश के साथ मिलता है। चलिए दोस्तों फाइनली अब मैं आपको इसके इंजन और इसके एग्जॉस्ट के नोट को सुना देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के नोट को सुन सकते हो
अपना नीचे रखा था जल
बाइक के एग्जॉस्ट के नोट को सुन
वो लिए निकल के नहीं तो।
और यहाँ से आप इसके इंजन के नोट को सुन सकते हो।
और दोस्तों अगर इसके एग्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेटल बॉडी का इसके एग्जॉस्ट के ऊपर आपको मफलर गार्ड मिल जाता है मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ। इसके साथ साथ यहाँ पे आप पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो जिस पे आपको रॉयल इनफील्ड की ब्रांडिंग मिल जाती है। साइड बॉडी पैनल की बात करें तो यहाँ पे आपको फुल फाइबर बॉडी का मिल जाता है, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश मिल जाती है। Royal Enfield Hunter 350 की आप ब्रांडिंग को देख सकते हो। इसके साथ साथ ये वाला पार्ट आपको मेटल बॉडी का मिल जाता है। राइडर का एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो, इस पर भी आपको रॉयल एनफील्ड की ब्रांडिंग मिल जाती है। ब्लैक कलर का आपको ब्रेक पैड मिलता है, इंजन पे आपको रॉयल एनफील्ड की ब्रांडिंग मिल जाती है। इंजन और पावर की बात करें तो इस बाइक में आपको तीन सौ उनचास दशमलव तीन चार सीसी का single cylinder air and oil cool four stroke S O S C B S six F I engine मिलता है। ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है बीस दशमलव चार पी एस का इकसठ सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है सत्ताईस एन एम का चार हज़ार आर पी एम पे। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। Top Speed आपको 114 किलोमीटर पर आवर का मिल जाता है। स्पार्क प्लग यहाँ पे आप देख सकते हो, क्रैश गार्ड यहाँ पे आपको मिल जाता है मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ, काफ़ी हेवी यहाँ पे आपको इसका क्रैश गार्ड मिलता है। डेढ़ सौ एम एम का यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। फुल मेटल बॉडी का यहाँ पे आपको इसका इंजन काउल मिल जाता है जो कि एक एसेसरीज का पार्ट है। सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है। Mileage आपको 35 टू 37 के एम पी एल की ये बाइक आसानी से निकाल करके दे देगी। बाकी दोस्तों अगर इसके रेयर वाले सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको twin tube emulsion shock absorber with six step adjustable pre loaded type के आपको रेयर में सस्पेंशन मिल जाते हैं ब्लैक कलर के। और अगर इसके रेयर वाले टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे आपको 140 70 17 के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं सत्रह इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। एलॉय पे आप देख सकते हो रॉयल एनफील्ड की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। रेड कलर का यहाँ पे आपको स्ट्रिप मिलता है, टायर की पैटर्न को आप देख सकते हो। दोस्तों जैसा कि ये सेकंड Top model है तो इस बाइक में आपको ड्यूअल चैनल एबीएस मिल जाती है। 270 mm डायमीटर के यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। बाइबरी की कैलिपर आपको नहीं मिलती, वो आपको सिर्फ टॉप मॉडल में मिलती है। यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो। टेल लाइट की बात करें तो यहाँ पे आपको एलईडी के राउंड शेप के काफ़ी शानदार आपको टेल लाइट मिलते हैं। हेलोजन बल्ब का यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाता है जो कि नॉन फ्लेक्सिबल दिया गया। फाइबर बॉडी ये आपको मिल जाती है, ग्लॉसी फिनिश मिलता है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो, रिफ्लेक्टर नीचे में यहाँ पे आपको मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर इसके लेफ्ट साइड की प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा लेफ्ट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो। लेडी पिलियन के सेफ्टी के लिए यहाँ पे आपको काफ़ी शानदार लेडी पिलियन का साड़ी गार्ड मिल जाता है ब्लैक कलर का। ओपन चैन सेट की आपको कवरिंग देखने को मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ। इसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। इस पे भी आपको रॉयल एनफील्ड की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और इस साइड से भी साइड बॉडी पैनल पे आपको Royal Enfield Hunter 350 की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश मिल जाता है। राइडर का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो।
फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। साइड स्टैंड कटअप जैसे इस बाइक में आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ से आप इस बाइक का मेन स्टैंड को देख सकते हो, कुछ इस तरह का मिलता है। और इस साइड से भी आपको इंजन पर रॉयल एनफील्ड की आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है। चलिए दोस्तों फाइनली बात करें इस बाइक के प्राइसिंग की, तो इसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख छियासठ हज़ार नौ सौ रुपीज़ और इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख पंचानवे हज़ार तीन सौ चालीस रुपीज़। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Kumar automobile zero mile near new Lilawati hospital Muzaffarpur स्थित शोरूम में। दोस्तों अगर आप लोग Muzaffarpur से हो या आसपास के किसी भी सिटी से हो तो इस शोरूम में आप विजिट कर सकते हो। रॉयल एनफील्ड के किसी भी बाइक का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। शोरूम की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों अगर आप भी अपने सिटी के On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। थैंक यू दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बाइकर्स पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much.